Hello guys, welcome back to my video. मेरे वीडियो में आपका स्वागत है। तो मैं आपको बताने जा रही हूँ कि आप घर पे खीरा, जो हम लोग सलाद के रूप में यूज़ करते हैं, खीरा खाने से बहुत फ़ायदे हैं और खीरे से आपको बहुत गर्मी के मौसम में आप लोग खीरा का सलाद बनाकर खाते हो। तो दोस्तों, आप सी, आप मौसम से पहले बीज से आप अपने घरों के अंदर, घरों के ऊपर छत में आप बहुत सारे खीरे के पौधे उगा सकते हो। और यदि जब गमले में उग जाते हैं तो उसको आप निकाल कर आप ज़मीन में लगा देते हो दोस्तों, तो उससे आपका खीरा बहुत ही फ़ायदे और बहुत ही अच्छे पौधे तैयार मिलेंगे और आपको उससे बहुत सारे खीरे फले हुए मिलेंगे दोस्तों। उसका लत बहुत ही सुंदर और बहुत ही खूबसूरत लगता है। तो दोस्तों, आप देख सकती हो कि इस बीज, ये बीज कितनी सुंदर और कितनी खूबसूरत है, कितनी खूबसूरत है। तो ये देखिए हमारे खीरा का बीज है। इस हमारे हाथों में देखिए इस तरह से ये खीरे का बीज है, जो आप घर पे कैसे तैयार करोगे दोस्तों। तो मैं आपको दिखाती हूँ कि आप गमले में इस खीरे के बीज से कितने सारे पौधे, हरे भरे पौधे तैयार करोगे। तो मैं आपको इस बीज को किस तरह से लगाना है खाली गमले में, तो मैं आपको दिखाती हूँ। इसमें कम से कम मेरे पास लग रहा है कि मेरे हाथ में बीज है, तो इससे आपको घर पे गाछ उगाना है। तो मैं आपको चार से पाँच गाछ लगा कर दिखाती हूँ दोस्तों। ये देखिए मेरे सारे बीज को इसमें रख दी है, मैंने सारे बीज को रख दी है। ये आपको मार्केट शॉप पर आराम से मिल जाएगी और बहुत ही आसान तरीके से मिल जाएगी दोस्तों। आप पाँच रुपया दस रुपया का भी लाओगे तो आप घर पे पौधे तैयार पाओगे दोस्तों। तो इस तरह से मैं देखिए चार से पाँच बीज ले रही हूँ, क्योंकि ये पौधे गमले में जितना स्पेस रहेगा उतना ही पौधे बीज डालोगे। यदि ज़्यादा डाल दोगे तो पौधे को बड़े होने में बहुत ही दिक्कत होगी और वो पौधे बड़े नहीं हो, हो, हो सकेंगे। तो इससे बीज से आप घर पे, चलिए मैं आपको लगा कर दिखाती हूँ कि इस बीज से आपको किस तरह से लगाती है। मैं आपको लगा कर दिखाती हूँ, उसके बाद फिर मैं आपको ठीक दस दिन के बाद दिखाऊंगी कि पौधे कितने बड़े-बड़े निकल आए हैं दोस्तों। तो मैं आपको गमले में लगा कर दिखाती हूँ। तो देखिए ये हमारे चार हैं। तो देखिए इस तरह से इसको खोस देना, गढ़ देना। मैं एक यहाँ बीज डाल चुकी हूँ, एक देखिए यहाँ बीज डाल रही हूँ दोस्तों, और फिर देखिए मैं एक बीज यहाँ डाल रही हूँ। इस तरह से देखिए एक बीज यहाँ छुपा हुआ है, तो इसको भी मैं निकाल कर दिखाती हूँ दोस्तों। तो चलिए मैं आपको बीज तो लगा कर दिखाती हूँ, अब दस दिन के बाद फिर मिल लेते हैं।
तो दोस्तों देखिए, ये हमारे पौधे तैयार हैं आपको खीरे का। तो ये हमारे खीरे का पौधे तैयार हैं। देखिए मैं आपको दिखाई थी इस तरह से लगाकर, इतनी दूरी में लगाकर मैं दिखाई थी। इसमें देखिए कितनी सारी घास निकल आए हैं तो इसको साफ़ कर देना उचित है, क्योंकि यदि आप इस घास को साफ़ा नहीं करते हो दोस्तों तो ये पौधे बढ़ने से रोक देगी। और ये जब बढ़ने से रोक देगी तो आपको ये पौधे नहीं बढ़ पाएगा और आपको खीरा नहीं मिलेगा खाने के लिए। क्योंकि ये देखिए इस तरह से मैंने खीरे का बीज जो लगाया था, मैंने इस तरह से गमले में किनारे लगाया था। तो मैं आपको बताई थी कि मैं अगली वीडियो में दस दिन के बाद बताऊँगी। तो दस दिन तो मेरा हो चुका है दोस्तों। तो देखिए इस तरह से ये खीरे का पौधा है। इस तरह से देखिए छोटे छोटे पौधे हैं, ये निकल आए हैं। मैंने चार पांच पौधे लगा कर दिखाई थी दोस्तों, इसलिए ये देखिए खीरे का पौधा इस तरह से हो चुके हैं। तो मैं आपको लगा कर दिखाती हूँ कि इसको ज़मीन में किस तरह से लगाना है। और बीज आपको ये पौधे जब बड़े हो जाएंगे दोस्तों तो ये पौधे आपको इसमें येलो येलो फूल, ये तो अभी छो, काफ़ी छोटे हैं, ये तो अभी बीज से निकल आई है, तो इसको सेवा मेरा करना काम है। इसको मैं ज़मीन में लगाऊंगी और इसको रस्सी बांधकर लत चढ़ाऊंगी। लत जब ये लत चढ़ेगी तो इसमें फूल लगेगी और जब फूल लगेगी तो इसमें खीरा फलेगी और खीरा जब फलेगी दोस्तों तो आपको खाने में कितना ही टेस्टी लगेगा कि मैं बता नहीं सकती हूँ। तो आप इस पौधे को और आप इस खीरे को बीज से पौधे घर पे अवश्य रेडी करें दोस्तों। तो आप, मैं आपको लगाने के लिए बताई है, तो इस बीज से आप घर पे अवश्य लगाएं दोस्तों, पौधे उगाएं और खीरे खाएं। इस तरह से पौधे होते हैं इनके। तो मेरे वीडियो पसंद आए दोस्तों तो लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना और घंटी को दबाना ना भूलें दोस्तों। Bye bye.